स्लाम अलेकम दोस्तों एक नई वीडियो में आई वेलकम ओल आफी दोस्तों वीपेपर आज हो चुका है M.U.Cat का आप सबने दिया होगा जहाँ पर इस बार छे कुर्स को कलब किया गया है जिसके नाम थे M.B.A. M.B.I.B. तो पहली था लेकिन M.B.A. F.M. और M.B.A. Agribusiness, MSW और M.B.A. H.M. इन सब को एक साथ जोड दिया गया तो इसको कहा गया M.U.Cat 6 कोर्स लगबग इसके अंदर आये थे सब की एक ही टेस्ट और अब एक मैरिट निकल के आएगी जो फिर जहाजा आपने फॉर्म भरा होगा अगर आप महां मैरिट में आएंगे तो इसको बात आपको एडिमिशन मिल जाएगे लेकिन अगला मसला आता है को कि इस बार सारे कोर्स में जीडी इंटरवी भी हो चुका है इससे पहले आपका वह सब्केडल से एक वैर्म इसको बोलूगा एक मैं टिपिकल एम्यू पेपर है ठीक है चेपिकल आयू का मतलब है कि यह पेपर बड़ा यह मतलब एक गरम देखें तो आ एक्सपेक्टर था ऐसा ही आता है और ऐसा ही आया वही सवाल ट्रेड वाले और क्लॉक वाले सवाल दोस्तों कुछ सवार अच्छे भी थे जो अच्छे भी आए थे लेकिन बहुत असान है ना बहुत मुश्किल है यह मैं कह रहा हूं कि मैंने पढ़ लिया इसलिए लगता है लेकिन उसके बावजूद भी मैं ऐसा मान तो 25 में दोस्तों यहां पर पतलब 12-13 सवाल तो इतने मुश्किल नहीं थे वह 12 सवाल बच्चे उनको कर जाना चाहिए 12-12 सवाल ऐसे में खाल से यहां पर आये थे जो बच्चा पढ़ गया होगा वह बने तो के मारे इसको कर गया होगा तो सो उसके बाद आती है आपके दूसरा पार्ट दूसरा कौन कहले हैं दोस्तों रिजनिंग में जो है कई सवाल आसान थे दोस्तों काफिस में मैं समझता कोई बहुत सवाल मुश्किल दोस्तों थे यह दूर वाला सवाल मुश्किल लगा होगा बच्चों को दोस्तों बाकि क्लॉक वाले सवाल तो यहां भी 25 सवाल यहां पर आपक कर लियोंगे यह भी जो आपका आया था डाटा वाला यह इतना मुश्कल नहीं था मैंने इसको अभी इसके आंसर की बनाया थी जो छोड़ दिया था तो यहां दोस्तों मेरे खास से 15 हवाल ठीटा का है जो बच्चा पढ़ गया होगा 15 आराम से कर लियोंगे जादी कर गया हो होगा हो दो की पढ़ने वाली बात कर रहा हो है शुक्तौर थार्ड पार्ट पर आपको आया था यहां पर आपकोabis मैंतमेंटीक कर दित की और मैं देखता हूं तो मैं समझता यह बड़ा तरवसाय सवाल रही होगा मैं समझता हूं के 2012 सवाल को पच्चे ने वी यह था इनमया चाहीं इंट बात करते हैं कि क्योंकि इस बार कई सारे कोर्सेस जो है वो क्लब कर दिये गए और उसके बाद उस्तों यहां मैरेट बनने वाली है पहली बात पता यह चले के सबकी लिस्ट जो इंटर्व्यू के आई वह सेम होगी अलग होगी लेकिन दोस्तों पहले बात करता हूं मैं सब्सक्राइब और दोस्तों यहां पर मेरे ख्याल से मैं सब्सक्राइब करें तो इंटर्व्यू को दोस्तों मेरे खाल से इस पेपर को देखते हुए थीस प्तलब 30-35 के बीच में कॉल पक्का आ जाएगी इस बात करते हैं अब अंज़्यक को अगरिश बीस्सेजनेश वहां दोस्तों वहां भी जो मैरे ट्रएगी एक्सटरनल के लिए 40 के राउंड रहेगी इंटर्विव के लिए 40 40-42 और दोस्तों अगेन वही 35 के राउंड रहे इस ज्यादा नहीं रहने वाली है उस्टरनल के लिए और लिंगक्त तो किवेंस से पैताले के बीच में इसके कम बहुत जादा मुश्किल जैसे कम पिपर इतना मुश्किल नहीं है कि बच्चा 40-50 इसमें ना कर पाए ऐसा फीपर बिल्कुल भी यह नहीं आया है कि मैं कहती हूं जो बच्चा पर गया होगा वह आराम चीशने 50-50 सब्सक्राइब कर गया होगा बिल्कुल अराम से तो एक्स्टेरल के लिए मैं समझता हूं कि 40-45 कोई भी कोर्स आप में डाला है उसमें आपका कॉल आ जाएगी चालिसे भी कॉल आपको आजाए इंटर्विव की और थोड़ा और कंपे भी आ जाए और जो इंटरनल है दोस्त इंटर्विव की इस से कंपे भी कॉल आ सकती है तो यह दोस्तों मेरे खाल से यह मेरा था इसमें मेरा गैस के कट ओफ दोस्तों क्या रहेगी इस से जाधा कट अप नहीं रहेगी इंटरल 30-35 के राउंट आपके स्कोर कर लिए तो आपको इंटर्वी कॉल आईगी बात में यहां पर इसके बात में होगा कर लिए होगा यहां पर इसके बाद आपके इंटर्विव कम नंबर हो तो आप काम को जाए अग्र ATT को मेरे बाद सही निकलेगी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मिलूंगा आप से एकली वीडियो में कुदा आफिज